भारतिय जंता पार्टी ने 25 तारीक की वोटिंग से पहले एक नया शडियंत्र रचा है आम आदनी पार्टी को टार्गेट करने के लिए दिल्ली के लोगों को परिशान करने के लिए और इस शड्यंत्र के तहट भारतिय जन्तापाटी ने अपनी हर्याना सरकार के माध्यम से दिल्ली के पानी को रोक लिया है वो दिल्ली वालों को परिशान करने के लिए, दिल्ली में पानी की तरही तरही मचाने के लिए, दिल्ली में आ रही यमुना की वाटर सप्लाई को रोक रही है पिछले कुछ दिनों से जब जगां जगां से पानी की शिकायते आनी शुरू हुई जहां पे कभी पानी की शिकायत नहीं आती है उसकी जाच करने पे पता चला के यमुना का पानी हर्याना सरकार द्वारा रोका जा रहा है जो यमुना का स्तर एक नॉर्मल समय पर वजीराबाद में 674 फीट होता है जब कम भी होता है तो वो जादा मतब लोएस्ट पॉइंट पर 672 फीट तक चला जाता है लेकिन 11 मई से लगातार कल 21 मई तक हर्याना धीरे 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 करके दिल्ली का पानी रोक रही है 11 मई को ये स्तर 671.6 फीट पे था तीम दिन ये 671.6 पे बना रहा 14 और 15 मई को ये 671.9 पे गया 16 मई को ये 671.3 पे नीचे आया 17, 18, 19 मई को ये और नीचे आ गया ये 671 फीट पे आ गया और कल 21 मई को मुझे लगता है शायद दिल्ली के इतिहास में पहली बार यमुना का पानी 671 फीट के भी नीचे आ गया और 670.9 फीट मात्र पर रहे गया ये आकड़े क्या दिखा रहे हैं ये आकड़े दिखा रहे हैं कि 25 मई की वोटिंग से पहले भारतिय जनता पाटी अब नया शडियंत्र रच रही है पानी को रोकने का शडियंत्र रच रही है दिल्ली वालों को परिशान करने का शडियंत्र रच रही है पानी की तरही तरही मचाने का शडियंत्र रच रही है और आम आदमी पाटी और अरवन केज लिवाय जी की सरकार को बदनाम करने का शडियंत्र रच रही है